So guys SSC constable GD के एडमिट कार्ड्स डाउनलोड होना शुरू हो चुके हैं। अगर आपने SSC Constable GD का फॉर्म फिल किया था जिसमें कि 26,146 टोटल वैकेंसीज थी, तो अगर आपने अपना फॉर्म फिल किया था तो आप अपनी एग्जाम डेट को चेक कर सकते हैं, अपनी एग्जाम सिटी को चेक कर सकते हैं, अपना एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको इस पेज पे आ जाना है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस पेज पे आने के बाद आपको यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा इंपॉर्टेंट लिंक्स में पेपर फर्स्ट एडमिट कार्ड। और दोस्तों यहाँ पे आपने जिस भी रीज़न से अपना फॉर्म फिल किया हुआ है SSC Constable GD का, तो यहाँ पे आपको उस रीज़न को सेलेक्ट कर लेना है। आप यहाँ पे देख सकते हैं SSC NWR, SSC CR, SSC WR, SSC MPR। तो आपने जिस भी रीज़न से अपने फॉर्म को फिल किया है उस रीज़न को आप सेलेक्ट करेंगे। जैसा कि हम SSC NWR को सेलेक्ट कर लेते हैं तो हमें यहाँ पे नेक्स्ट पेज पे रीडायरेक्ट कर दिया जाएगा। हमारे सामने S S C N W R dot O R G की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगी। दोस्तों यहाँ पे हमारे सामने इंस्ट्रक्शंस का पेज आएगा। यहाँ पे हमें नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे हमें टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट कर लेना है इस बॉक्स को टिक करके। उसके बाद हमें सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। एंड दोस्तों उसके बाद आपके सामने इस तरीके का पेज आएगा। यहाँ से जो है आप अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं, अपना एग्जाम स्टेटस चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जो है आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे आपको दो ऑप्शंस मिलते हैं अपना स्टेटस चेक करने के लिए। सबसे पहले है कि आपको यहाँ पे अपना रजिस्टर्ड आईडी या फिर रोल नंबर एंटर करना है। अगर आपके पास रजिस्टर्ड आईडी या फिर रोल नंबर है तो वो आप यहाँ पे एंटर करेंगे एंड उसके बाद अपनी डेट ऑफ बर्थ को यहाँ पे कैलेंडर में से सेलेक्ट कर लेंगे और सर्च स्टेटस के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपका स्टेटस यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। लेकिन दोस्तों अगर आपको रजिस्टर्ड आईडी या फिर रोल नंबर नहीं पता है तो ऐसे में आपको सेकंड वाला ऑप्शन देखने को मिलता है जिसमें कि आपको अपना name and date of birth enter करनी है। दोस्तों यहाँ पे जो है आपको अपने नेम के फर्स्ट के थ्री लेटर्स ही एंटर करने हैं एंड उसके बाद नीचे आपको डेट ऑफ बर्थ का ऑप्शन मिलता है। आपको यहाँ पे कैलेंडर में से अपनी डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेनी है। उसके बाद सर्च स्टेटस के ऑप्शन पर क्लिक करना है तो नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पे जो है आपका डाउनलोड एडमिट कार्ड स्टेटस आपको देखने को मिल जाएगा। दोस्तों यहाँ पे आपको आपकी registered ID, roll number, name, father's name, date of birth, category, gender, सब कुछ डिटेल्स आपकी यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। उसी के साथ दोस्तों यहाँ पे आपकी एग्जाम डेट क्या है वो डेट आप यहाँ पे चेक कर लेंगे। आपकी शिफ्ट कौन सी है यहाँ पे आपको वो देखने को मिल जाएगी। उसके बाद आपका reporting time and entry close का यहाँ पे आपको टाइम देखने को मिल जाएगा। एंड आपका एग्जाम किस सिटी में है वो सिटी आपको यहाँ पे नीचे देखने को मिल जाएगी। जो भी सिटी आपने सेलेक्ट की होगी अपने फॉर्म को फिल करते टाइम वही सिटी यहाँ पे आपको मेंशन कर दी जाती है।
उसके बाद दोस्तों नीचे आपको स्टेटस देखने को मिलेगा फॉर्म एक्सेप्टेड। अगर आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाता है तो वो भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। अब दोस्तों यहाँ पे आपने चेक कर लिया कि आपकी एग्जाम डेट क्या है, शिफ्ट क्या है, रिपोर्टिंग टाइम क्या है, सिटी कौन सी है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे अभी आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का ऑप्शन नहीं मिलेगा। तो दोस्तों आपको अपना एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड करना है तो उसके लिए आपको ये समझना है कि आपका एग्जाम डेट जब भी है उससे चार दिन पहले आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। जैसा कि यहाँ पे exam date six of March 2024 दिखा रहा है, तो यहाँ पे सेकेंड ऑफ मार्च 2024 को हम एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं और उस एडमिट कार्ड का प्रिंट आउट निकलवा के आपको अपने एग्जाम सेंटर पर पहुँचना है एंड उसके बाद आप अपना एग्जाम दे पाएंगे। तो दोस्तों इस तरीके से जो है SSC GD Constable GD का एडमिट कार्ड आप डाउनलोड कर पाएंगे एंड उसी के साथ अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं। I hope कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा। आगे भी दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पे एग्जाम से रिलेटेड कंटेंट देखना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।